एक आदमी और एक औरत दोनों आपस में प्रेम करते थे। औरत के पति को पता नहीं था कि मेरी औरत मुझे धोखा दे करके किसी और के साथ में संबंध बना रही है। हालांकि यहाँ तक तो बातें ठीक थीं, लेकिन अब उस आदमी को उसकी बेटी से भी प्रेम हो जाता है। और हैरानी की बात तो ये होती है कि उस बेटी को भी उस आदमी से प्रेम हो जाता है। वो आदमी जो उसकी माँ का बॉयफ्रेंड होता है, उससे उसको भी प्रेम हो जाता है। यानी माँ और बेटी दोनों को ही एक ही आदमी से प्यार होता है। और ये प्यार इतना आगे चल के भयंकर हो सकता है, ये किसी ने भी सोचा नहीं था। जो भी सुन रहा था इस घटना के बारे में बिल्कुल चौंक जा रहा था। हालांकि जो भी अभी मैंने आपको बताया, ये सुन करके आपके दिमाग में ये आ सकता है कि मैं कोई बनावटी कहानी आपको सुना रहा हूँ या तो कोई फिल्मी कहानी आपको सुना रहा हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है। ये घटना उतना ही सच है जितना कि आप अभी मेरे वीडियो को देख रहे हो। खैर, अगर मेरी बातों पर यकीन ना हो तो आप ये वीडियो कंप्लीट करने के बाद गूगल कर सकते हो इस घटना के बारे में। तो माँ और बेटी दोनों एक ही शख्स से प्यार करते थे और संबंध भी बनाते थे। इस कहानी की शुरुआती समय में हम चलते हैं कि शुरुआत कब हुआ और ये घटना कहाँ की है। देखिए, Gujarat ke माधापारा के करीबन 55 किलोमीटर दूर हमीर मोरा एक गांव है और पुलिस को ये पता चला कि हमीर मोरा गांव में एक औरत की बॉडी समुद्र के किनारे पड़ी हुई है। पुलिस वहां पर पहुंचती है और ये बात सच होती है, एक महिला की बॉडी समुद्र के किनारे पर पड़ी होती है। पुलिस जाने के बाद छानबीन करना शुरू कर देती है, पर पुलिस ये कभी नहीं सोची थी कि ये घटना इतनी अलग होगी। खैर, छानबीन करने के दौरान पहला ही झटका पुलिस को तुरंत लगता है और ये पता चलता है कि जिस जगह पे अभी हम लोग हैं वहाँ पे एक भी सीसीटीवी फुटेज नहीं है और ना ही कहीं आसपास में सीसीटीवी कैमरा लगाया गया है। पुलिस को दूसरा झटका तब लगता है जब पुलिस को ये बात पता चलती है कि जिस जगह पे हम अभी खड़े हैं यहाँ पर बाहरी लोग बहुत ना की मात्रा में आते हैं, या तो कह सकते हैं कि बाहरी लोग यहाँ पे आते ही नहीं हैं। यानी जो भी ये महिला है वो इधर ही आसपास की ही है, या तो इसके साथ जो होने वाला कार्य है वो आसपास के लोगों ने ही किया है। पुलिस शुरुआत में यही सब सोच रही होती है, लेकिन अभी तक तो यही कंफर्म नहीं हुआ था कि जो महिला की बॉडी मिली है वो है किसकी।
खैर, पुलिस को कोई भी प्रमाण नहीं मिलता तो पुलिस एक काम करती है, पर्ची बनवाती है और जो आने जाने वाली गाड़ियां होती हैं उस पर सटा दिया जाता है फोटो के साथ कि अगर किसी को पता चलेगा तो वो पुलिस को कांटेक्ट करके बताएगा कि ये महिला ये है और यहाँ की रहने वाली है। हालांकि वक्त बीतता है और कुछ भी पुलिस को नहीं पता चलता। अब पुलिस आसपास के जो छोटे-छोटे इक्का दुक्का गांव थे, थोड़े-थोड़े लोग थे, यहाँ पर जा कर के पूछना शुरू करती है कि क्या यहाँ पे कोई आया था, किसी को किसी ने देखा था या फिर कोई घटना हुई थी। बाकायदा पुलिस शातिरपने से लोगों से पूछ रही थी चुपके चुपके, और पुलिस को यहाँ पे एक बात पता चलती है। बात यह होती है कि कुछ लोग बताते हैं कि गांव में करीबन डेढ़ महीने पहले कुछ सामाजिक समारोह हुआ था और उसी सामाजिक समारोह में एक कार में चार लोग आए थे। पुलिस को जब ये बात पता चलती है तो थोड़ा सा पुलिस शांत होती है और उसे लगता है कि हाँ, कुछ क्लू तो हमें चलो फाइनली मिल गया। और अब यहाँ से पुलिस उस समारोह का डेट निकालती है कि किस दिन वो समारोह हुआ था इस गांव में, और उसके बाद पुलिस फिर कॉल डिटेल्स प्राप्त करती है, कॉल डिटेल्स निकलवाती है। और कॉल डिटेल्स निकलवाने के बाद एक शख्स का नाम आता है सामने, पहला शख्स का, और वो शख्स कोई और नहीं ज्योतियाना था। खैर, पुलिस अभी तक ज्योतियाना को जानती नहीं थी, इसीलिए ज्योतियाना को पुलिस गिरफ्तार करती है, या तो कहें कि बुलाती है पूछताछ करने के लिए। ज्योतियाना पे बहुत ज़्यादा प्रेशर बनाया जाता है पुलिस का, और अंततः ज्योतियाना टूट करके कबूल कर लेता है कि हाँ, ये जो है वो मैंने किया है, ये जो बॉडी है इसके साथ मैंने ऐसा किया है। लेकिन और भी बहुत सारे राज खोलता है ज्योतियाना, जो देखिए कितना बड़ा राज था। दरअसल ज्योतियाना के अनुसार वो पुलिस को बताता है, ज्योतियाना एक लक्ष्मी नाम की महिला से संबंध में था, अवैध संबंध में, और उसका पति भी था। उसका पति दूसरा पति था, यानी महिला लक्ष्मी जो है उसकी पहली भी शादी हुई थी सात साल पहले, लेकिन वो अब टूट चुकी थी और अब लक्ष्मी दूसरे पति के साथ में रह रही थी। हालांकि लक्ष्मी के पहले पति से एक बेटी भी थी और वो अब सत्रह साल की हो चुकी थी, लेकिन उसी बेटी के साथ लक्ष्मी दूसरे पति के पास रहती थी और यहीं पर ज्योतियाना का आना जाना होता है। धीरे धीरे महिला लक्ष्मी और ज्योतियाना करीब बढ़ते हैं और इन दोनों में एक संबंध बन जाता है। संबंध बनने के बाद अब तो डेली का था, जब पति घर से बाहर होता है ज्योतियाना घर के अंदर होता है।
उसकी बेटी भी, जो महिला की बेटी है, वो भी घर पे रहती थी, तो ज्योतियाना की और उस बेटी की हमेशा आपस में बातचीत होती रहती थी। अभी तक तो कुछ था नहीं, लेकिन आगे कुछ होने वाला ज़रूर था। खैर, पति को पता चल जाता है कि मेरी जो बीवी है वो ज्योतियाना के साथ संबंध में है और इसीलिए पति और लक्ष्मी यानी पत्नी के बीच में झगड़ा भी होता है, लेकिन इसका कोई निष्कर्ष नहीं निकलता। लक्ष्मी साफ-साफ कह देती है कि तुम्हें जो करना है करो, मेरे घर पे तो वो आएगा जाएगा, वो मुझसे ही मिलने आता जाता है। अब तो उसका पति कुछ कर ही नहीं सकता था, क्योंकि अब पति पत्नी में बनता नहीं था, ज्योतियाना आता जाता था। वक्त बीतता जाता है और धीरे-धीरे ज्योतियाना का मन लक्ष्मी की बेटी की तरफ भी बढ़ता है और लक्ष्मी की बेटी का भी मन ज्योतियाना की तरफ बढ़ता है और ऐसे बेटी और ज्योतियाना दोनों करीब आ जाते हैं। और अब हम कह सकते हैं कि माँ और बेटी का बॉयफ्रेंड जो है वो सेम है, एक ही व्यक्ति है। खैर, अब इन लोगों में भी चलने लगता है, माँ नहीं होती तो बेटी ही सही, बेटी नहीं होती तो माँ ही सही, यानी दोनों में ये सब चलने लगता है। खैर, एक बार उसकी माँ को भी ये बातें पता चल जाती हैं कि मेरा जो बॉयफ्रेंड है वो मेरी बेटी को भी डेट कर रहा है। अब यहाँ शुरू होता है बवाल। अब माँ जो लक्ष्मी है वो अपनी बेटी को ज्योतियाना से दूर रखना चाहती थी और इसीलिए उसे दूर कर रही थी। बार-बार टोकती थी कि तुम दूर रहो, तुम दूर रहो। और इसी बात से तंग हो गई थी लक्ष्मी की बेटी कि तुम मुझे रोक क्यों रही हो, मुझे तो उसके साथ रहना है। और ज्योतियाना तो दोनों के साथ था ही। तो उसकी बेटी ज्योतियाना से बात करके एक षड्यंत्र रचती है और वो षड्यंत्र अब हम आपको बताते हैं। एक समय आता है जब ज्योतियाना और बेटी वो लोग एक प्लान करते हैं और उस प्लान में ज्योतियाना का एक और दोस्त भी आता है। तो ये लोग तय करते हैं कि पास ही में एक गांव है और वहां पर एक समारोह होने वाला है, पार्टी होने वाली है, सामाजिक समारोह होने वाला है। तो इन लोगों को वहां पे जाना चाहिए, घूमना चाहिए। हालांकि घूमने का तो बहाना था, असली मकसद तो कुछ और था, क्योंकि षड्यंत्र रचा जा चुका था। खैर, ये चारों लोग, महिला, महिला की बेटी और ज्योतियाना और उसका दोस्त, ये चार लोग उस समारोह में जाते हैं। समारोह खत्म होता है और फिर ये लोग निकलते हैं समुद्र के किनारे घूमने के लिए। उधर कोई जाता नहीं था। वहां पर ये सभी लोग पहुंचते हैं और पहुंचने के बाद ज्योतियाना मौका देख करके लक्ष्मी, जो लड़की की माँ थी, उस पर अपना निशाना साधता है। और फिर तो आपको पता ही है कि वहां पर क्या होता है।
खैर, यहाँ पर लक्ष्मी को वहीं पर छोड़ दिया जाता है और ये तीन लोग वहाँ से निकल जाते हैं लक्ष्मी को छोड़ करके, क्योंकि लक्ष्मी अब इस दुनिया में थी ही नहीं। और इस तरीके से बेटी ने आ रहे कांटे को रास्ते से ख़त्म कर दिया और वो कांटा कोई और नहीं, उसकी माँ ही थी। हालांकि अब ये सब सब कुछ बात ज्योतियाना पुलिस को बता देता है और इसी गवाही के आधार पर उन दोनों लोगों को पकड़ा जाता है। ज्योतियाना तो पकड़ा ही गया, साथ ही साथ उसका दोस्त जो इसमें साथ दिया होता है और वो लड़की, उसको भी पकड़ा जाता है और पुलिस कोर्ट में पेश करती है। कोर्ट में पेश करने के बाद फिर कोर्ट उस लड़की को बाल सुधार गृह में भेज देती है और इन दोनों आरोपियों को जेल में भेज दिया जाता है और इस तरीके से ये केस सॉल्व होता है। इस कहानी को सुनाने का मकसद मेरा एक ही होता है, ताकि आप इस दुनिया को देखें, जिसको आप मस्त दुनिया समझते हैं, उसी दुनिया में ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि सुनकर यकीन कर पाना भी मुश्किल है, जैसे कि ये कहानी पर यकीन कर पाना मुश्किल है, लेकिन ऐसा हुआ है। खैर, ऐसी ही कहानी सुनने के लिए, जानने के लिए बातें और सतर्क रहने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। जुड़े रहिए हमारे साथ। राम राम।